नमस्कार, Godda Jhar News में आप सबों का स्वागत है। आइए जानते हैं झारखंड की मुख्य बड़ी खबरों को। झारखंड में फिलहाल ठंड से राहत नहीं मिलने वाली है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो आज यानी 28 जनवरी और कल 29 जनवरी को राज्य के कई जिलों में गर्जन के साथ बारिश होने की संभावना है। रांची मौसम विज्ञान के केंद्र ने अपने पूर्वानुमान में बताया कि 28 और 29 जनवरी को झारखंड के कई हिस्सों में गर्जन के साथ बारिश हो सकती है। राज्य के मध्य रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी व रामगढ़ तथा उत्तर पश्चिमी भाग पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार, लोहरदगा में 28 जनवरी को कहीं कहीं आंशिक बादल छाए रहेंगे। 29 जनवरी को राज्य के दक्षिण यानी पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा तथा सरायकेला, खरसावां मध्य और उत्तर पश्चिमी में हिस्सों में बारिश हो सकती है। 30 जनवरी से मौसम मुख्यतः शुष्क रहेगा। सुबह में कोहरा या धुंध हो सकता है। बारिश होने पर न्यूनतम तापमान 10 से 12 डिग्री सेल्सियस के बीच हो सकता है। अधिकतम तापमान 24 डिग्री सेल्सियस के आसपास हो सकता है। राजधानी में बुधवार को भी आकाश में कुछ देर बादल छाए रहे। बादल छाए रहने के कारण न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहा। सुप्रीम कोर्ट का झारखंड सरकार को निर्देश, नए मेडिकल कॉलेजों की सुविधाएं की दे जानकारी। नीट में सफल अभ्यर्थियों की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई करते हुए झारखंड सरकार और एनएमसी को शपथ पत्र दायर करने का निर्देश दिया। सुप्रीम कोर्ट ने यह बताने का निर्देश दिया है कि पलामू मेडिकल कॉलेज एवं हॉस्पिटल, दुमका मेडिकल कॉलेज एवं हॉस्पिटल और हजारीबाग मेडिकल कॉलेज एवं हॉस्पिटल में क्या-क्या इंफ्रास्ट्रक्चर उपलब्ध है। फैकल्टी सहित अन्य सारी सुविधाओं को विस्तृत जानकारी शपथ पत्र के माध्यम से देने को कहा गया है। Justice L Nageswara Rao, justice Indu Malhotra व जस्टिस अनिरुद्ध बोस की खंडपीठ में मामले की सुनवाई हुई। कोर्ट ने अगली सुनवाई के लिए 4 फरवरी की तिथि निर्धारित की है। झारखंड में म्यूटेशन के तीन लाख बासठ हजार आवेदन रद्द। राज्य के विभिन्न अंचल कार्यालयों में म्यूटेशन के कुल सात लाख बावन हजार आवेदन दाखिल हुए थे। इनमें से तीन लाख बासठ हजार आवेदन रद्द किए गए हैं। अकेले रांची में एक लाख दस हजार आवेदन रद्द हुए हैं। म्यूटेशन से जुड़े आवेदनों को रद्द करने का मुख्य कारण C N T S P T act में निहित प्रावधानों का उल्लंघन कर जमीन की खरीद बिक्री और हस्तांतरण है। इसके अलावा आवेदनों के रद्द होने का बड़ा कारण सरकारी जमीन की गलत तरीके से की गई खरीद बिक्री भी है।
झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार ने राज्य के 9 लाख किसानों के पचास हजार रुपये तक के बैंक कर्ज की माफी की घोषणा की है। चालू वित्तीय वर्ष में अब इस पर काम शुरू हो गया है। बीते 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के मौके पर राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू की अहम घोषणा के बाद बुधवार से सभी जिलों में एक साथ किसानों के कर्ज माफ करने को लेकर प्रक्रिया शुरू हो गई है।
झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बड़ा ऐलान किया है। उन्होंने कहा है कि उनकी सरकार जल्द ही एक नई डोमिसाइल नीति तैयार करेगी और राज्य के लोगों के लिए निजी क्षेत्र में पचहत्तर प्रतिशत नौकरियों को आरक्षित करेगी। यह घोषणा मुख्यमंत्री द्वारा गणतंत्र दिवस कल्याणकारी योजनाओं की जानकारी देने के क्रम में दी गई है। सोरेन ने कहा है कि 2021 नौकरियों का वर्ष होगा। जल्द ही राज्य में एक नई अधिवास नीति तैयार की जाएगी और निजी क्षेत्र में पचहत्तर प्रतिशत पद स्थानीय लोगों के लिए आरक्षित होंगे।
झारखंड में 36 सीडीपीओ का तबादला किया गया है। राज्य सरकार ने कई जिलों में समाज कल्याण पदाधिकारी के पद पर नए अधिकारियों को पदस्थापित कर दिया है। महिला एवं बाल विकास विभाग ने इसकी अधिसूचना जारी कर दी है। जारी अधिसूचना के अनुसार सुमन गुप्ता को बोकारो में पदस्थापित किया है, वहीं कलानाथ को गोड्डा में पदस्थापित किया है। नीता चौहान को पलामू, सीता पुष्पा को गुमला, सत्या ठाकुर पूर्वी सिंहभूम और सुमन सिंह को रांची की सहायक निदेशक बनाई गई है। इसके अलावा आरती कुमारी को कोडरमा का जिला समाज कल्याण पदाधिकारी बनाया गया है। इसके अलावा अंजू कुमारी को पाकुड़, शिप्रा सिन्हा को हजारीबाग, श्वेता भारती को रांची, निचिकेता को रामगढ़, स्नेह कश्यप को धनबाद, सुरभि सिंह को सिमडेगा और कंचन सिंह को सहायक निदेशक बनाया गया है। इसी तरह मीरा कुमारी को जामताड़ा बना, में बनाया गया है, जबकि प्रीति रानी को लोहरदगा, संध्या रानी को सरायकेला में खरसावां और कृष्णा टापो को सहायक निदेशक बनाया गया है। अनिता कुजूर को दुमका, पूर्णिमा कुमारी को गढ़वा, सूरजमुनि कुमारी को चतरा और रेणु रेवी को लातेहार का समाज कल्याण पदाधिकारी बनाया गया है। झारखंड में आज कोविड 19 के पैंसठ नए मामले सामने आए, जिससे राज्य में संक्रमितों की संख्या बढ़कर एक लाख अठारह हजार चार सौ पच्चीस हो गई। यह जानकारी स्वास्थ्य विभाग के एक बुलेटिन में दी गई है। स्वास्थ्य विभाग की आज जारी रिपोर्ट के अनुसार राज्य में पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस संक्रमित से किसी भी मरीज की मौत नहीं हुई है, जिससे राज्य में मृतक संख्या एक हजार चौसठ बनी हुई है। राज झारखंड राज्य के कुल एक लाख अठारह हजार चार सौ पच्चीस संक्रमितों में से एक लाख सोलह हजार पाँच सौ नवासी अब तक ठीक होकर अपने घरों को लौट जा चुके हैं। इसके अलावा सात सौ बहत्तर अन्य संक्रमितों का इलाज विभिन्न अस्पतालों में जारी है। वहीं एक हजार चौंसठ की मौत हो चुकी है। राज्य में पिछले 24 घंटे में कुल बारह हजार आठ सौ उनहत्तर नमूनों की जांच की गई, जिसमें से मात्र पैंसठ संक्रमित पाए गए। इन नए संक्रमितों में रांची में तिरपन, पूर्वी सिंहभूम में पाँच और सिमडेगा में तीन मामले शामिल हैं।
इसके साथ ही आज के समाचारों में बस इतना ही। हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।